चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्त, जिस तरीके से हम एनसीएल की तैयारी कर रहे हैं तो हमें विश्वास है कि आप जरूर ही Ncl exam पास करोगे। तो दोस्त, मैं भी बहुत ही मेहनत कर रहा हूँ, लेकिन यदि आप हमारे channel Fitter Fighter को आप सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन दबाएंगे तो इससे हमारा जोश थोड़ा बढ़ता रहेगा और हम जितनी मेहनत अभी कर रहे हैं उससे भी अधिक मेहनत करेंगे। तो दोस्त, आपका थोड़ा सा सपोर्ट हमें चाहिए और हम बिना देरी के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है, अनुपातिक माप लेने माप किसके द्वारा लिए जाते हैं। दोस्त, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा ये अनुपातिक माप क्या होता है। अनुपातिक माप मतलब होता है रेशियो में कोई मेजरमेंट हमें करना होता है, यानी कोई माप बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है। जैसे मैं एक एग्जाम्पल आपको बता देता हूँ, जैसे कोई इंडिया का मैप है। अब इंडिया तो बहुत बड़ा है, लेकिन इस इंडिया के मैप को हमें एक ए फोर साइज के पेपर पर बनाना है, जो हमारा ए फोर साइज का पेपर होता है जिस पर हम फोटोकॉपी कराते हैं। तो इस पेपर पर कैसे बनेगा, हम उस मेजरमेंट को छोटा करना पड़ेगा, तो स्केल के द्वारा वो छोटा हो सकता है। और जब हमें किसी चित्र को छोटे से बड़ा करना पड़ता है, जैसे हम जूम करके कोई पिक्चर को करते हैं तो उसमें भी स्केल यूज करते हैं। तो दोस्त, अनुपातिक माप लेने के लिए हम स्केल का उपयोग करते हैं, तो इसका सेकंड आंसर राइट आंसर हो जाएगा स्केल। रूल का पहला ऑप्शन दिया है, इसकी हम सिंपल मेजरमेंट करते हैं। सिंक रूल का हम मोल्डिंग शॉप में उपयोग करते हैं और ब्रास रूल का उपयोग हम फोर्जिंग शॉप में उपयोग करते हैं। तो दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। वर्क प्लेस पर कोई दुर्घटना वर्क प्लेस पर कोई दुर्घटना हो जाए तो उसकी सूचना सबसे पहले किसे देना चाहिए। यानी कि हम वर्क प्लेस पर जब फैक्ट्री में काम करने जाएंगे, जब नौकरी मिल जाएगी इसके बाद, तो हम जब कोई वर्क प्लेस में कोई दुर्घटना हो जाएगी तो उसकी सूचना हम सबसे पहले किसे देंगे। तो हमारे लिए वर्क प्लेस पे जो हमारा सबसे इम्पोर्टेंट पर्सन होता है वो एचओडी होता है, जिसे हम हेड ऑफ डिपार्टमेंट कहते हैं, यानी शॉप प्रभारी। तो इसलिए इसमें देख लीजिए सेकंड ऑप्शन है, इसमें शॉप प्रभारी होता है। शॉप प्रभारी को कहते हैं हम एचओडी। एचओडी को हम सबसे पहले बताएंगे, फिर एचओडी को जिस जिसको इन्फॉर्म करना है वो अपने तरीके से कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पैटर्न मेकर किस रूल का प्रयोग करता है। यानी सबसे पहले हमें पैटर्न मेकर समझना पड़ेगा कि ये पैटर्न मेकर होता क्या है। पैटर्न मेकर का मतलब होता है जो पैटर्न बनाता है, यानी कि हम जब ढलाई करते हैं तो ढलाई करने के लिए हमें एक सांचा बनाना पड़ता है। सांचा को हम पैटर्न कहते हैं और सांचे को बनाने वाले व्यक्ति को हम पैटर्न मेकर कहते हैं। यानी जो वर्कर वहाँ काम करता है उस वर्कर को हम पैटर्न मेकर के नाम से जानते हैं, जो पैटर्न को बनाता है। पैटर्न मेकर यानी कोई पर्सन है तो पर्सन किसका उपयोग करेगा, तो हमने अभी भी बता दिया है कि मोल्डिंग शॉप में हम सिंक रूल का उपयोग करते हैं। तो हमारा राइट आंसर थर्ड आंसर हो जाएगा सिंक रूल। दोस्त, इंग्लिश में थोड़ा बहुत गलती हो सकती है, पर आप शब्दों से समझिए, यानी इंग्लिश पे बिल्कुल लिटरेचर पर मत जाइए, तो इंग्लिश वालों के लिए थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, लेकिन आप शब्दों से समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, आउटसाइड कैलिपर की लेग किस तरह मुड़ी होती है, यानी कि जो हमारा आउटसाइड कैलिपर होता है तो सबसे पहले हमें आउटसाइड कैलिपर समझना पड़ेगा कि आउटसाइड कैलिपर क्या होता है। दोस्त आउटसाइड कैलिपर जो होता है वो बाहरी माप लेता है, यानी कि ये, ये कोई जॉब है तो इसकी हमें बाहरी माप लेना है, तो आउटसाइड कैलिपर इस तरीके से टच करता है जो आउटसाइड कैलिपर होता है। यानी आप देख लीजिए आउटसाइड यानी बाहरी माप ले रहा है लेकिन उसकी लेग अंदर की तरफ मुड़ी हुई है, तो इसकी जो आंसर हो जाएगा राइट आंसर अंदर की तरफ, यानी अंदर की तरफ मुड़ी हुई रहती है। यदि इसी में इनसाइड कैलिपर बोल दिया जाए तो इनसाइड कैलिपर किसी स्लॉट के अंदर की माप लेता है तो उसकी लेग जो होती है वो बाहर की तरफ मुड़ी हुई हुई होती है। तो दोस्त इसमें उल्टा सिस्टम चलता है, जो आउटसाइड उसकी लेग अंदर की तरफ और जो इनसाइड उसकी लेग बाहर की तरफ। इसमें एक ऑप्शन दिया गया है स्टेट होती हैं, तो स्टेट होती है डिवाइडर की लेग दोस्त स्टेट होती हैं, और जिसकी एक अंदर एक बाहर इसमें लिखा हुआ है जेनी कैलिपर की होती है। तो ये दो थर्ड और फोर्थ में लिखी हुई ये भी किसी क्वेश्चन के आंसर ही है। तो मैंने आपको दोनों क्वेश्चन ये भी समझा दिया है और जो क्वेश्चन ये चौथे नंबर पर दिया था ये भी मैंने आपको समझा दिया है। फाइव क्वेश्चन, बड़े वृत्त बनाने वाला टूल है, यानी हम जो बड़े वृत्त बनाते हैं, जैसे मान लीजिए डिवाइडर से हम 300 हंड्रेड एम एम तक का जो वृत्त है जो सर्किल बना सकते हैं, लेकिन मान लीजिए हमें 900 या 1000 एम एम व्यास का वृत्त बनाना है तो उसके लिए हम ट्रेमल का उपयोग करते हैं। तो ये सेकंड आंसर हमारा ट्रेमल आंसर हो जाएगा। डिवाइडर के द्वारा हम 300 हंड्रेड एम एम बना सकते हैं, ट्रेमल के द्वारा हम 900 एम एम यानी कि 900 एम एम रेडियस हो गया तो 1800 एम एम व्यास तक की हम इससे वृत्त बना सकते हैं। 1800 एम एम रेडियस बोलेंगे तो हम 900 बोलेंगे और डाया बोलेंगे तो हम 800। इसका ट्राई स्क्वायर, ट्राई स्क्वायर जो होता है 90 डिग्री को चेक करता है। तो इस तरीके से हम सारे क्वेश्चन करेंगे। सिक्स क्वेश्चन है, सरफेस गेज का दूसरा नाम है, यानी सरफेस गेज जो होता है आप समझ रहे होंगे सरफेस गेज किस तरीके में थोड़ा रफली मैं आपको बना देता हूँ। इस तरीके से इधर एक स्क्राइबर लगा रहता है, स्क्राइबर से हम मार्किंग भी कर सकते हैं और भी अदर काम कर सकते हैं, यानी मार्किंग चेकिंग सभी कर सकते हैं। तो इसमें सरफेस गेज के दो नाम मैं आपको बता देता हूँ। सरफेस गेज को मार्किंग ब्लॉक और स्क्राइबिंग ब्लॉक कहते हैं, यानी ये स्क्राइबर लगा हुआ है इसलिए सरफेस गेज का, ये सरफेस गेज का दूसरा नाम है स्क्राइबिंग ब्लॉक। देख लीजिए इसमें स्क्राइबिंग ब्लॉक कहीं नहीं दिया है लेकिन मार्किंग ब्लॉक दिया है, क्योंकि हम स्क्राइबर के द्वारा मार्किंग कर सकते हैं, इसलिए इसका सेकंड आंसर राइट आंसर हो जाएगा मार्किंग ब्लॉक। लेकिन ये डायल गेज किसका नाम है, तो डायल गेज जो लिखा है डायल टेस्ट इंडिकेटर का नाम है। स्क्राइबर एक लाइन खींचने वाला टूल होता है, नोकदार, इसे स्क्राइबर कहते हैं, जिसका पॉइंट एंगल बारह से पंद्रह होता है। और ब्लॉक जो होता है ये भी ब्लॉक होता है, लेकिन भी नहीं लिखा हुआ है तो ये किसी का आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंथ क्वेश्चन, निम्न में अलग विकल्प पहचाने। हमें ये चार विकल्प दिए गए, इसमें अलग विकल्प छांटना है। तो जो की है, क्वार्टर है, स्प्लिट पिन है और केसल पिन है। तो जो की होती है, की होती है हमारी जो किसी भी शाफ्ट के अक्ष के समांतर लगती है। जैसे इस प्रकार की शाफ्ट है तो शाफ्ट का ये अक्ष बीच में है तो हमारी जो चाबी होती है वो इस तरीके से लगती है शाफ्ट के अक्ष के समांतर। देख लीजिए आप, की का अक्ष और शाफ्ट का अक्ष दोनों के अक्ष समांतर है। लेकिन जो क्वार्टर होती है ये शाफ्ट के अक्ष के क्रॉस में लगती है। मैं आपको शाफ्ट का अक्ष दिखा देता हूँ और क्रॉस दिखा देता हूँ। जैसे मान लीजिए शाफ्ट है तो हमारी क्वार्टर इस तरीके से लगती है शाफ्ट के अक्ष के क्रॉस में। स्प्लिट पिन जो होती है दोस्त, स्प्लिट पिन भी हम जब किसी बोल्ट को टाइट कर देते हैं, मान लीजिए हेक्सागोनल बोल्ट है, इस बोल्ट को हमने पंखे में टाइट कर दिया तो स्प्लिट पिन को भी, भी हम क्रॉस में डालते हैं। और केसल नट जो होता है, केसल नट वो होता है जब किसी नट के ऊपर एक सर्किल में एक रिंग बनी होती है, उस रिंग में स्लॉट बने रहते हैं और उस स्लॉट में जैसे हमें इस नट को लॉक करना है तो इसमें एक पिन डाल देते हैं, तो उस पिन को भी क्रॉस में ही डाला जाता है। और केसल नट वाला जो क्वेश्चन है मैं कल के वीडियो में बताया था, तो आप कल का वीडियो चाहो तो हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक से आप देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉपर का अयस्क होता है। कॉपर जो होता है हमारा होता है जिसे हम क्या कहते हैं, कॉपर को, कॉपर जो होता है हमारा इसे हम तांबा कहते हैं हिंदी में। तो कॉपर का अयस्क होता है, तो कॉपर का अयस्क मैं पहले बता देता हूँ, कॉपर का अयस्क होता है मेलेकाइट। ये राइट आंसर फोर्थ आंसर होगा। लेकिन दोस्त हम अयस्क किस तरीके से याद करेंगे, तो इसकी मैंने एक ट्रिक बनाई थी, उसका वीडियो आप देख सकते हो, उसकी भी लिंक दे दूंगा। लेकिन आप यहाँ चार याद कैसे कर सकते हो तो मैं बता देता हूँ। एल्युमिनियम का होता है बॉक्साइट, क्योंकि एल्युमिनियम की चद्दर के हम बक्से बनाते हैं, यानी एल्युमिनियम की चद्दर के जब हम बक्से बनाएंगे तो बॉक्साइट हो जाएगा, तो हम बक्से से बॉक्साइट समझेंगे। गैलेना जो होता है लेड का होता है, लेड, लेड जो होता है हमारा कभी गलता नहीं है, यानी उस पर जंग कभी नहीं लगता है, यानी लेड, लेड जो होता है हमारा कभी गलता नहीं है। तो गलना मतलब गेलेना, गेलेना मतलब लेड कभी नहीं गलेगा, इसलिए गेलेना हो गया इसका। मैग्नेटाइट जो होता है ये आयरन का होता है, आयरन, आयरन जो होता है वो मैग्नेट से चिपकता है, इसलिए मैग्नेटाइट हो जाएगा। जो हमारा लास्ट में मेलेकाइट था ये कॉपर का होता है। तो जो हमारा जो कॉपर होता है, ये कॉपर जो होता है, जब हम कॉपर के लोटे का या किसी बर्तन का यूज करते हैं तो ये मैला बहुत जल्दी हो जाता है, यानी गंदा हो जाता है, और गंदे को हम मैला कहते हैं, तो इसलिए कॉपर का मेलेकाइट हो जाएगा। तो इस तरीके से मैंने आपको चार समझा दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताप एवं करंट की सबसे अच्छी चालक धातु है। तो दोस्त इसमें हमें सबसे पहले याद रखना है ताप और करंट। यदि ताप और करंट दोनों दिया है तो इसका आंसर कॉपर हो जाएगा। यदि ओनली वन केवल हमारा करंट दिया होता, मान ली करंट होता है तो इसका आंसर चांदी होता, गुड कंडक्टर होता चांदी इलेक्ट्रिक का। लेकिन हीट एंड इलेक्ट्रिक का, ताप एवं करंट का, तो इसका right answer copper, copper right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेंथ क्वेश्चन, कास्ट आयरन में कार्बन प्रतिशत कितना होता है? यानी कि कास्ट आयरन जो हमारा रहता है उसमें कार्बन का प्रतिशत, दोस्त कार्बन का प्रतिशत होता है दो से चार परसेंट। तो इसका सबसे पहले हमारा काम है इसका सही आंसर लगाना है, तो इसका राइट आंसर थर्ड आंसर हो जाएगा। लेकिन इसमें कुछ और परसेंटेज दिए गए हैं, ये भी किसी न किसी चीज़ के आंसर है। तो फर्स्ट आंसर मैं बताता हूँ, ये रॉट आयरन में होता है पॉइंट वन परसेंट और जीरो पॉइंट वन फाइव से वन पॉइंट फाइव दिए, ये तीन स्टील होते हैं इसमें। एक होता है लो कार्बन, एक होता है मीडियम कार्बन और एक होता है हाई कार्बन स्टील होता है। तो इसमें तीनों इसी में आ जाते हैं, जैसे पॉइंट वन फाइव से पॉइंट टू फाइव तक लो कार्बन, पॉइंट टू फाइव से पॉइंट सेवन फाइव तक मीडियम कार्बन और पॉइंट सेवन फाइव से वन पॉइंट फाइव तक हाई कार्बन। तो ये तीनों आ जा रहे हैं, इसमें मैंने इकट्ठा लिख दिया है। और इसमें मोर देन चार परसेंट जो लास्ट वाले में दिया गया है ये पिग आयरन में होता है, मोर देन चार परसेंट या फाइव परसेंट। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है दो से चार परसेंट राइट आंसर हो जाएगा।
इसका एक पावर बूस्टर मैं आपको बता दे रहा हूँ, जो पावर बूस्टर कर्म ही धर्म है, यानी जब हम कर्म करेंगे तो कर्म ही हमारा धर्म है, अर्थात पूजा है। तो हमारे लिए कर्म करना ही सबसे बड़ा पॉइंट है। तो हम कर्म कर रहे हैं और ज़रूर सफल होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीट ट्रीटमेंट क्या है? हीट ट्रीटमेंट को मतलब हमें समझना पड़ेगा। तो आप हीट ट्रीटमेंट को समझते हो, हीट हीट का मतलब होता है गर्म करना और ट्रीटमेंट का मतलब होता है इलाज करना, यानी कि हमें गर्म करके किसी चीज़ का इलाज करना है। तो इलाज हम कैसे करेंगे? जॉब को गर्म करके आकार बनाना, तो आकार बनाना दोस्त नहीं होगा। आकार बनाना जो होता है ये फोर्जिंग में होता है, तो ये पहला वाला जो विकल्प हो जाएगा ये फोर्जिंग का हो जाएगा। जॉब को गर्म करके गुण बदलना, तो इसका राइट आंसर जो है सेकंड आंसर राइट आंसर हो जाएगा। दोनों का भी हो नहीं सकता, कोई नहीं होगा नहीं। तो मैंने इसमें फोर्जिंग का बता दिया है और हीट ट्रीटमेंट का बता दिया, तो इस क्वेश्चन का आंसर सेकंड आंसर हो जाएगा। ट्वेल्थ क्वेश्चन, चीजल पर होने वाली क्रियाओं का सही क्रम, यानी कि जब हम किसी चीजल को बनाते हैं, छेनी को बनाते हैं, तो उसमें होने वाले जो सही क्रम होता है, हम कौन कौन सी क्रियाएं किस तरीके से करते हैं। तो पहला ऑप्शन में दिया टेम्परिंग, हार्डनिंग, फोर्जिंग। तो दोस्त पहला आंसर गलत हो, हम पहले टेम्परिंग नहीं करेंगे, पहले हम फोर्जिंग करेंगे, फिर हार्डनिंग करेंगे और फिर टेम्परिंग करेंगे। तो इसका राय सही आंसर जो होगा वो थर्ड आंसर सही आंसर हो जाएगा, दूसरा इसका गलत हो जाएगा। दोस्त हम इसमें थोड़ा बता देता हूँ, जब कोई चीजल को हम बनाते हैं तो चीजल को बनाने के लिए हम इस प्रकार की हेक्सागोनल रॉड को ले लेते हैं। इस तरीके से मैंने आपको बना के दिखा दी थोड़ी सी रफली। फिर इसको क्या करते हैं, फोर्जिंग करके इसका पॉइंट बनाते हैं हम, इस तरीके से पॉइंट बना लेते हैं। और जब इसमें पॉइंट बन जाता है तो हम इसकी हार्डनिंग करते हैं और हार्डनिंग के बाद फिर इसमें हम टेम्परिंग कर लेते हैं। हार्डनिंग जो है ये फोर्जिंग के बाद हम करेंगे और टेम्परिंग जो है वो हार्डनिंग के बाद करेंगे। तो इस तरीके से इसका क्रम होता है, फोर्जिंग, हार्डनिंग एवं टेम्परिंग। थर्टीन क्वेश्चन, एसिटिलीन गैस किसका मिश्रण होता है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एसिटिलीन गैस का, ये मैं आपको अच्छे से बता देता हूँ। एसिटिलीन गैस का सूत्र होता है सी टू एच टू। तो देखिए इसमें कार्बन है और हाइड्रोजन है, देखिए दोनों कार्बन है और हाइड्रोजन है, सी टू एच टू इसका सूत्र होता है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा, पहला आंसर राइट आंसर हो जाएगा कार्बन और हाइड्रोजन। यही हमारा गैस फ्लेम में यूज होता है। कार्बन जो होता है वो हार्ड करता है हमारे जॉब को, और हाइड्रोजन जो जलने का काम करता है। तो हम एसिटिलीन गैस फ्लेम का या ऑक्सीडाइजिंग गैस फ्लेम का और न्यूट्रल गैस फ्लेम का अलग अलग कामों में उपयोग कर सकते हैं, जो मैंने पिछले वीडियो में बता दिया। इसमें इसके बाद कार्बन ऑक्सीजन दिया है, ये तो अलग सी ओ टू में होता है, कार्बन हाइड्रोजन एच टू ओ में होता है, पानी में होता है एच टू ओ, और नाइट्रोजन और हाइड्रोजन जो होता है अमोनिया में होता है। माइक्रोमीटर एक माइक्रोमीटर है जो 25 से 50 रेंज का है, तो इसके हमें जीरो रीडिंग बताना है। तो दोस्त जीरो रीडिंग जो होती है किसी भी माइक्रोमीटर की जीरो रीडिंग होती है, वो पहली वाली रीडिंग को हम जीरो रीडिंग कहते हैं। जीरो का मतलब जीरो कभी नहीं है, जीरो रीडिंग को कभी भी दोस्त जीरो मत समझना। जीरो रीडिंग का मतलब होता है किसी भी यंत्र की जो पहली रीडिंग होती है उसे हम जीरो रीडिंग कहते हैं। तो हमारे 25 से 50 वाले माइक्रोमीटर की जो पहली रीडिंग होगी 25 एम एम होगी, तो इसका राइट आंसर थर्ड आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, माइक्रोमीटर में 25.58 की रीडिंग में थिम्बल डिवीजन का मान निकालना है। तो यानी माइक्रोमीटर में हमारे तीन डिवीजन होते हैं दोस्त, main division, sub division, thimble division. तो दोस्त मेन डिवीजन नहीं पूछा है, थिम्बल डिवीजन नहीं पूछा है, सब डिवीजन पूछा है, लेकिन मैं आपको सारा कुछ बता दूंगा। 25.58 की हमें रीडिंग भरना है। तो सबसे पहले मैं एक जानकारी बताता हूँ कि यह रीडिंग 25 एम एम से अधिक है तो हमारा माइक्रोमीटर इसमें 25 से 50 वाला यूज होगा। ये भी एक क्वेश्चन है अपने आप में। अब मैं रीडिंग लगाता हूँ तो 25 एम एम है, 25.5 है, तो इसके 25 आएंगे मेन डिवीजन, जो मेन डिवीजन की वैल्यू होगी 25। इसके बाद 0.58 बचा इसमें से, तो 0.58 में से 0.50 इसमें से अलग हो जाएगा, 0.50 और 0.08 इसमें से अलग हो जाएगा। तो इसका जो एक हो जाएगा वो सब डिवीजन हो जाएगा, क्योंकि सब डिवीजन का मान 0.50 होता है। इसके बाद 8 इसके थिम्बल डिवीजन हो जाएंगी, तो दोस्त इसका आंसर जो हो जाएगा 8 हो जाएगा, यानी थिम्बल डिवीजन की जो वैल्यू होगी वो 8 होगी। तो इसका थर्ड आंसर राइट आंसर हो जाएगा। मैंने रीडिंग भर के आपको दिखा दिया है। वर्नियर कैलिपर द्वारा पढ़ी गई रीडिंग पहचानो, यानी कि ये ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से हमें वो बताना है कि जो रीडिंग वर्नियर कैलिपर द्वारा पढ़ी जाती है। तो यदि दोस्त आप बहुत ही ईमानदारी से तैयारी कर रहे हैं तो इस क्वेश्चन को आप लगाइए, आंसर सोचिए। मैं इसका आंसर कुछ सेकंड के बाद बताता हूँ, फटाफट सोच लीजिए। पहला इसमें हमें क्वेश्चन एक बार और मैं पढ़ देता हूँ। वर्नियर कैलिपर द्वारा पढ़ी गई रीडिंग पहचानो। पहला है 10.24, 10.55, 10.87 और सभी। तो दोस्त सभी भी आप लगा सकते हो, जो आपको लगाना हो आप इसका आंसर लगाइए और समझ लीजिए। लेकिन ये दोस्त क्वेश्चन बहुत ही सरल है और यदि समझ में ना आए तो बहुत ही कठिन है। दोस्त आपने आंसर लगा लिया होगा, मुझे विश्वास है, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि जो वर्नियर कैलिपर से रीडिंग जो पढ़ी जाती है वो 0.02 के गुणांक में पढ़ी जाती है, क्योंकि जब भी हम रीडिंग लेते हैं तो 0.02 का गुणा करते हैं तो हमारी जो भी रीडिंग आएगी वो सम संख्या में आएगी। सम संख्या का मतलब होता है इवन नंबर, यानी कि इसकी रीडिंग आएगी point zero two, point zero four, point zero six, point zero eight, यानी कोई रीडिंग लिख देता हूँ दस दशमलव दो दो दो, दस दशमलव टू थ्री इसमें रीडिंग नहीं आएगी, दस दशमलव दो चार इसमें रीडिंग आ जाएगी, दस दशमलव दो पाँच इसमें नहीं आएगी। दोस्त आप समझ गए होंगे, क्योंकि इसमें जब हम गुणा करते हैं रीडिंग में तो जीरो पॉइंट जीरो टू का गुणा करते हैं, तो इसलिए देखिए इसमें पढ़ी गई रीडिंग इसका फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा टेन पॉइंट टू फोर, इसका सेकेंड आंसर गलत होगा और थर्ड आंसर गलत होगा और चौथा सभी तो हो ही नहीं सकता। तो दोस्त आप पहचान लीजिए कि आप किस तरीके से क्वेश्चन कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्नियर कैलिपर में 19 मेन खानों को 20 वर्नियर खानों में बांटा गया है, तो इसमें लीस्ट काउंट हमें निकालना है। तो दोस्त लीस्ट काउंट का मैं ट्रिक बता देता हूँ, वन माइनस उन्नीस बटे बीस, बीस का हम इसमें एक में गुणा करेंगे तो बीस एकम बीस, बीस में से उन्नीस गया, एक बटे बीस आया, और एक बटे बीस की वैल्यू जो होती है zero point zero five M M होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा zero point zero five M M. लेकिन कभी कभार इसमें मेन स्केल के खाने का मान दे देता है, तो यदि कभी मेन स्केल के खाने का मान देता है जो हमने वन माइनस उन्नीस बटे बीस किया उसके साइड में इधर हम गुणा कर देंगे मेन स्केल के खाने का मान, जिसमें नहीं दिया है उसमें मेन स्केल के खाने का मान एक एम एम मानेंगे, तो एक एम एम से गुणा करने में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैब में किस गेज का प्रयोग करते हैं? जो हमारा लैब होता है, कैलिब्रेशन वर्क होता है, उसमें हम इन मास्टर गेज का उपयोग करते हैं। तो मास्टर गेज हमारा सेकंड आंसर राइट आंसर हो जाएगा। वर्कर के द्वारा वर्कशॉप गेज का उपयोग किया जाता है, क्वालिटी कंट्रोल के द्वारा या टूल रूम में इंस्पेक्शन गेज का उपयोग किया जाता है। तो इसका आंसर मास्टर गेज हो जाएगा, या इसे हम कैलिब्रेशन गेज भी कहते हैं। रिंग गेज का गो सिरा होल की किस लिमिट में बनाया जाता है? यानी जो हमारे रिंग गेज होता है उसमें एक सिरा गो होता है और एक नो गो होता है। यानी कि रिंग गेज में दो रिंग गेज बनाए जाते हैं एक साथ, एक गो और एक नो गो। तो हमें गो सिरा बताना है। तो जो दोस्त गो सिरा होता है वो किसी भी रोड पर जाना चाहिए, यानी गो सिरा हमारा चला जाएगा तो भी तो सही है, और यदि नहीं जाएगा तो गलत है। तो मैं एक रोड बना के आपको दिखा देता हूँ। मान लीजिए रोड है, इस रोड को हमें चेक करना है। तो इसमें एक सिरा हमारा इसमें ये जो गो वाला होगा उसको जाना चाहिए और नो गो वाला इसमें नहीं जाना चाहिए। तो हम गो वाले को अधिकतम बनाएंगे, बड़ा बनाएंगे ताकि वो इसमें चला जाए, और नो गो वाले को हम छोटा बनाएंगे ताकि वो रुक जाए। तो इसलिए गो वाले के जितने भी रिंगेज होते हैं सबका गो सिरा जॉब की हाई लिमिट में बनता है, बड़ा बनता है, ताकि वो इसमें पहना सकें हम। तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा जॉब की हाई लिमिट में। जॉब की लो लिमिट नहीं होगा, दोनों नहीं होगा और इसका कोई नहीं नहीं होगा। लेकिन मैं रिंग गेज के बाद एक प्लग गेज आपको बता दे रहा हूँ कि जो प्लग गेज होता है उसका गो सिरा हमें छोटा बनाना पड़ता है क्योंकि वो अंदर जाता है। तो अगर प्लग गेज का क्वेश्चन आए तो प्लग गेज का गो सिरा लोअर लिमिट में बनता है और रिंग गेज का गो सिरा हाई लिमिट में बनता है, जो क्वेश्चन मैंने इधर बता दिया है। पांच gear A B C D है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पांच gear A B C D, एक दो तीन चार पाँच, ये पांच गियर है A B C D E, ये सभी मैच करके चल रहे हैं। ये दोस्तों ये मैच नहीं कर पाए हैं, मैंने ऐसे बना दिया है, तो ये आपस में एक दूसरे से टच है। तो ये गियर जो है क्लॉकवाइज चल रहा है, मैंने यानी ये जो ये गियर है ये इस तरीके से क्लॉकवाइज चल रहा है। तो हमें लास्ट ई गियर का बताना है कि ई गियर कैसे चलेगा। तो दोस्त जब भी कोई अगला गियर होता है पहले गियर तो, तो उल्टा चलता है, तो ये एंटी क्लॉकवाइज चल जाएगा, फिर ये तीसरा वाला क्लॉकवाइज चल जाएगा, फिर ये एंटी क्लॉकवाइज चल जाएगा और लास्ट वाला फिर क्लॉकवाइज चल जाएगा। तो इसका आंसर जो है फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्त इसकी मैं ट्रिक बता देता हूँ। यदि कितने भी गियर हों, यदि दो गियर हैं, चार हैं, छः हैं, आठ हैं, सम संख्या में है तो उनकी दिशा एक दूसरे के अपोजिट रहेगी, और विषम संख्या में है यानी कि एक तो कभी गियर लगेगा नहीं, तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह पंद्रह, तो उसकी डायरेक्शन जो होगी हमेशा सेम आएगी। यदि पहला गियर क्लॉकवाइज है तो लास्ट गियर भी क्लॉकवाइज होगा। तो पांच गियर लगे थे हमारे, पहला क्लॉकवाइज था तो अंतिम भी क्लॉकवाइज होगा। लेकिन इसमें एक बात और मैं बता देता हूँ कि यदि इसमें कोई आरपीएम पूछा जाए तो आरपीएम में हमें बीच के गियर की वैल्यू नहीं रखना है, हमें केवल पहले गियर और लास्ट वाले गियर में एक सूत्र मैंने बताया था D one N one D one into N one बराबर D two into N two, बस पहले गियर में और लास्ट गियर में लगा देना है, तो आपका बीच के गियर से कोई आरपीएम में इफेक्ट नहीं होता है। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन हल कर सकते हैं।
तो thank you दोस्तों हमारा पूरा वीडियो देखने के लिए। और मैं एक जानकारी लास्ट में आपको देना चाहता हूँ कि आईटीआई वाला आईआईटी वाले से कम नहीं है। क्यों नहीं है दोस्त? क्योंकि यदि हमने आईआईटी की लेकिन थर्ड क्लास के कॉलेज से की तो जो पेमेंट उस आईआईटी वाले को मिलेगा वो हमारे एनसीएल में जॉब लगने वाले आईटीआई वाले बंदे को मिलेगी। इसीलिए आप तैयारी कर लीजिए। आज का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Okay bye.